मतदान केंद्र के अंदर कोई विधायक कैसे प्रवेश कर जाएगा भाई अपने समर्थकों के साथ? ये अधिकार आपको किसने दिया था? तो जब गले का फांस बना है, जब ये मामले का उद्भेदन हुआ है तो परेशानी में है। अरे भाई गोली चली, गोली किसने चलाया? नामजद अभियुक्त है, तो आप कहाँ बचा पाइएगा? आप लोग तो निष्ठुर लोग हैं, लालू यादव हैं, तो सिक्योरिटी गार्ड को तो गोली अलॉट होता है ना, सिक्योरिटी गार्ड को तो गोली अलॉट होता है सरकार की ओर से। कौन स्कूल में पढ़ा रहा है, कौन पढ़ा रहा है रेखा देवी आपको? फंसा देगा आपको राजद वाला सब। अगर Ramkripal yadav जी के के सिक्योरिटी से गोली चली है तो उसका प्रमाण होगा ना। इसलिए आपको कोई सलाह दे के फंसा रहा है, दुश्मनी सधा रहा है, चूंकि आप दलित हैं, आई उत्पाद अधिनियम के भी पहले अभियुक्त रह चुकी हैं। अब चार जून को सरकार बनेगा तो अरविंद केजरीवाल देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे जेल से। अगर ये सच होने वाला है तो देश के लिए दुर्भाग्य है।
कह रहे ये सच नहीं होगा तो आप लोग हैकर बुला करके बैठा दिए हैं सभी जगह, हैक कर लीजिएगा।
वो तो जा, जांच हो रहा है ना, हैकर वाला हैंग कर देगा कानून से। हम तो नहीं जाने वाले हैं हरियाणा हरियाणा, हम लोग रहेंगे बिहार में। वो अपना आता पता खोज लेंगे कहाँ जाएंगे, क्योंकि पता बदलने वाला है उनका। नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि लैंड फॉर जॉब वाला में पता बदल जाएगा इनका।
अंतिम चरण के मतदान के दिन पाटलिपुत्रा लोकसभा क्षेत्र में जो घटना घटी उसको लेकर के राजद अब हमलावर हो गई है और उनके जो विधायक हैं रेखा कुमारी पासवान, वो कह रही है कि Ramkripal yadav खुद अपने गार्ड से ही गोली चलवाएं। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ जदयू के मुख्य प्रवक्ता साहिब एमएलसी हैं। कैसे देख रहे हैं? वो तो कह रही हैं कि खुद से ही गोली चलवा करके हम लोग पे आरोप लगा रहे हैं।
चेहरा बचा रही है। कौन दिया अधिकार आपको मतदान केंद्र के अंदर जाने का? तो वीडियो फुटेज आ गया। मतदान केंद्र के अंदर कोई विधायक कैसे प्रवेश कर जाएगा भाई अपने समर्थकों के साथ? ये अधिकार आपको किसने दिया था? तो जब गले का फांस बना है, जब ये मामले का उद्भेदन हुआ है तो परेशानी में है। मेरा पहला सवाल यह है कि तिनेरी गांव में जो घटना हुई तो प्राथमिक रूप से तो रेखा देवी पहले वहां गई। मतदान केंद्र के अंदर जाने का अधिकार आपको किसने दिया और आपके साथ आपके सहकर्मी कैसे चले गए, ये अधिकार आपको किसने दिया? और साथ ही साथ वहां जब उपद्रव करने लगी तो वहां वहां की मुखिया, जो महिला मुखिया है, वह मतदान करने के लिए गई हुई तो उसने रोका कि आपको विधायक जी ऐसा नहीं करना चाहिए, लेकिन उसके बावजूद वो मानने को कहाँ तैयार थी। वो उपद्रव की तो स्थानीय प्रशासन को खबर किया गया, स्थानीय प्रशासन ने आकर के मामले को नियंत्रित किया। शाम में जाकर के माननीय Ramkripal yadav जी वहां पहुंचते हैं और तिनेरी से जमालपुर के बीच में गोली चलती है तो सिक्योरिटी गार्ड को तो गोली अलॉट होता है ना, सिक्योरिटी गार्ड को तो गोली अलॉट होता है सरकार की ओर से। कौन स्कूल में पढ़ा रहा है, कौन पढ़ा रहा है रेखा देवी आपको? फंसा देगा आपको राजद वाला सब। सिक्योरिटी गार्ड को बजाबता सरकार जो गोली आवंटित करती है उसका हिसाब उसको देना पड़ता है। अरे भाई गोली चली, गोली किसने चलाया, नामजद अभियुक्त है, तो आप कहाँ बचा पाइएगा? आप लोग तो निष्ठुर लोग हैं, लालू यादव हैं, वो थोड़े सी आर एम वो, वो अपना जमीन का कागज दे देंगे तैंतालीस बीघा में कि जा करके जमानतदार बन जाओ। लालू जी का परिवार कोई जमानतदार बनने वाला है? तो फंस फंस रहे क्या? अगर ramkripal yadav जी के के सिक्योरिटी से गोली चली है तो उसका प्रमाण होगा ना। इसलिए आपको कोई सलाह दे के फंसा रहा है, दुश्मनी सधा रहा है, चूंकि आप दलित हैं, आई उत्पाद अधिनियम के भी पहले अभियुक्त रह चुकी हैं।
वो कह रही है कि जाति सूचक शब्द कहा गया है, साथ में गाली भी दी गई है।
अरे ये तो पुलिस जांच करेगी, जाति सूचक कैसे कह देगा कोई? बोलने से थोड़ी हो जाएगा। लेकिन आपको जो फंसा दिया ये कह करके कि ramkripal yadav जी का सिक्योरिटी ने गोली चलाया, तो उस, वो तो पुलिस जांच करेगी, तो उतना गोली उसके पास है कि नहीं जितना आवंटित हुआ है।
इंडिया गठबंधन वाले दो सौ पंचानवे की बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि चार जून की हमारी सरकार बनेगी।
अब चार जून को सरकार बनेगा तो अरविंद केजरीवाल देश के प्रधानमंत्री बन जाएंगे जेल से। अगर ये सच होने वाला है तो देश के लिए दुर्भाग्य है।
कह रहे ये सच नहीं होगा तो आप लोग हैकर बुला करके बैठा दिए हैं सभी जगह, हैक कर लीजिएगा।
वो तो जा, जांच हो रहा है ना, हैकर वाला हैंग कर देगा कानून से, हैंग हो जाएंगे लोग, हैकर्स बुलाया जाता है। यही सब अनाप शनाप लोग बोलते रहते हैं।
बिहार में पच्चीस से प्लस सीट जीत रहे इंडिया वाले,
नहीं नहीं, चालीस सौ जीत रहे हैं कि बताइए तो। चौंतीस साल का नौजवान है, बत्तीस साल का, चौंतीस चालीस का चालीस वही लोग जीतेगा, हम लोग का कहाँ बोहनी होना है।
आप लोग का सुपड़ा साफ हो जाएगा।
हाँ एकदम उनके नज़रों में तो वही है। हम तो नहीं जाने वाले हैं हरियाणा हरियाणा, हम लोग रहेंगे बिहार में। वो अपना आता पता खोज लेंगे कहाँ जाएंगे, क्योंकि पता बदलने वाला है उनका। नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि लैंड फॉर जॉब वाला में पता बदल जाएगा इनका। अब पता कहाँ का होगा ये हम नहीं जानते हैं, वो होटवार का होगा कि बेऊर का होगा ये हमको नहीं पता।
चलिए, तो सुन रहे थे जदयू के मुख्य प्रवक्ता सह एमएलसी Neeraj Kumar का तमाम सवालों का जवाब दिया। साथ ही साथ कहा है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तो कहा था कि नौकरी के बदले जो जमीन लिए हैं उस मामले में किस जेल में जाएंगे वो तो चार जून के बाद पता चलेगा। कमलेश कुमार, LIVE BIHAR, पटना।